और मेरे हिसाब से इन दो गन को मिला के जो खतरनाक चीज होती है ना, वो खतरनाक चीजें कोई भी और कॉम्बो कर ही नहीं सकता। मेरे को ऐसा लगता है AWM plus Groza, मजा ही आ जाता है। तो भाई लोग कैसे हो? तो यार welcome the back, back the welcome और स्वागत है आपका एक ब्रांड न्यू गलत सीन से भरे पड़े PUBG mobile game play video में। और यार कई दिनों बाद आखिरकार जाके 30 किल हो ही जाते हैं। यार एक टाइम के लिए लग नहीं रहा था, मतलब हिला डुला सा था मामला, होगा या नहीं होगा, लेकिन आखिरकार हो ही जाते 30 किल। खैर 30 किल तो होते रहेंगे, फिलहाल यार नोवो उतरे हैं और उतरते ही गन की तलाश में भगता हूँ और मिल जाती है काम चलाऊ गन।
से।
और आज तो यार उतरते ही सबसे पहला स्प्रे सबसे ज्यादा सस्ता होता है, लेकिन ये लोग निहत्ते हैं अभी। और जब भी मैं ऐसे बंदों को निहत्ते नंगे भगता देखता हूं ना यार, मेरे को पुराने दिन याद आ जाते हैं। एक टाइम ऐसा हुआ करता था कि एक ही जगह पे एक ही कंटेनरों में यार चार चार स्क्वाड उतरती थी और हर एक बंदे पे, हर एक बंदे पे गन होती थी, वो भी महंगी वाली। और अब हाल देखो यार, एस बार अकेले के भग रहा हूं अभी तक और आगे बंदे बैठे हैं। और यहाँ पे मैं बिल्कुल टाइम पे आ जाता हूँ, नहीं तो यार वो नॉक बंदे की ये पेटी बनाते और मेरा 30 किल का सपना यहीं इसी जगह टूट जाता उतरते ही। और ये लोग इस जगह में कहीं पे भी भग रहे हैं, मैं आगे देखता हूं बंदे पीछे पहुंचे पड़े हैं, मैं पीछे देखता हूं बंदे आगे पहुंच जाते हैं। अब ये लाल कपड़े वाले भाई अपनी सारी गोली बॉट पे लगा देते हैं और जब मैं सामने आता हूं भाई रिलोड करते हैं। और यहां मैं काफी टाइम से ये चीज देख रहा हूं, एस बारह के सिर्फ और सिर्फ पेटी बनाने के काम आ रही है। एम फोर चला रहा हूं, अंधा गोली पेल रहा हूं, बंदा नॉक हो रहा है। और जब पेटी बनाने का टाइम आता है, निकाल लो अपनी एस बारह के। खैर यहाँ पे दो तीन बंदे ठिल चुके हैं, बस एक ही बंदा बाकी है। अब उसके फुट स्टेप यहीं से आए थे, लेकिन यार अब गायब हो चुका है वो।
और जैसा कि मेरे को लग ही रहा था यार, फुट स्टेप तो इधर से आए थे, बंदा इतने जल्दी किधर को गायब हो गया। अब गायब तो भाई कद्दू भी नहीं हुए थे, लेकिन भाई खड़े होके ठिपी पी ले रहे थे। और यार ठिपी पी एक बहुत खतरनाक चीज है यार, एक टाइम के लिए अगर बॉट भी टीपीपी लेने लग गया ना, वो भी हमें पेल देगा। वैसे आजकल तो बॉट ऐसे ही पेल के चल देते हैं। खैर यहाँ पे जो भी लूट पड़ी होती है मैं सारी की सारी लूट पे हाथ पांव पेलता हूँ। और अब पेटियां खाली हो चुकी है और आगे की तरफ और भी बंदे बाकी थे, लेकिन फिर मेरे को पानी में कोई दिखाई देता है, पानी में कोई तैर रहा होता है। देखो कौन है ये।
बंदे आ गया भाई
और असली जिंदगी तो यार ये बहुत लोग जी रहे हैं, कोई फिक्र नहीं, कोई चिंता नहीं, भाई मजे से तैरते हुए आते हैं, बिल्कुल पानी में तैर के सीढ़ियां चढ़ रहे होते हैं मस्ती में। ये होती है जिंदगी।
ओ इमोट मार इमोट मार इमोट मार।
और अब आप सोच रहे होगे कि यार मैं ये नाचने नचाने वाली हरकत क्यों कर रहा हूं, मेरा टीममेट क्यों पागल हुआ जा रहा है, वो क्यों चाहता है कि मैं यहाँ जोर जोर से नाचूं। तो सीन क्या होता है, देखो यार प्लेन में होते हैं हम और ऑल पे दबा के ये बंदा जिसको अभी पेला दबा के पूरे जोश में गाली गलौज चल रही होती है। इस बंदे ने पूरी की पूरी लॉबी को धमकी दे रखी थी कि बेटा तुम नोवो आओ, तुम्हारी पेटी बनेगी। और यार जहां तक मेरे को पता है सिर्फ तीन गोली में भाई ठिल जाते हैं। खैर उसको पेल के नचना नुचाना करके यार मैं यहाँ से निकलने की तैयारी में होता हूँ, लेकिन सीन क्या होता है, यहाँ पे गोलियां चली थी और बंदे गायब टैप हो गए थे। तो इनको देखने के लिए हम यहाँ पे रुकते हैं।
यहाँ पर है वो कहीं पे। भाग रहा है ये हुआ है।
अब गोलियां काफी लगती है, लेकिन स्प्रे सस्ता होने के कारण बंदा ठिलके नहीं देता और ऊपर से मेरे को खुजली होती है रिलोड पेलने की, और उतने में ही बंदा भग जाता है। खैर उनको ढूंढने के लिए हम लोग इधर पे आते हैं और मैं कुछ ज्यादा ही आगे आ जाता हूँ। यहाँ पे रुक के देखते हैं कद्दू कोई नहीं दिखता। बाद में पता चलता है बंदे पीछे की साइड बैठे हैं। हाँ यहीं छोटे मोटे घरों पे छुप के बैठ रखे हैं। अब देखो भले ये छुप रखे होते हैं, लेकिन गोली ये लोग बराबर चलाते हैं। अब मैं तो बच जाता हूं, लेकिन हमारे भाई को पकड़ लिया जाएगा। देखो क्या सीन होंगे इधर।
नेट डालना है तो हल्का सा।
अब यहाँ पे बंदा मेरे मुँह के सामने खड़ा है, वो किसी भी सेकंड मेरे पे रस रूस कर सकता है। लेकिन हमारे भाई बोलते हैं, भाई तुम नेट डालो। देखो यार, बंदे कैंप कर रहे होते, मेरे से नेट तब नहीं फटते। और अभी जब बंदा मुँह के सामने खड़ा है, भाई को लगता है यार मेरे को नेट करना चाहिए। यार इंसान देख के तो बात करो। खैर इसी के साथ आखिरकार जाके नो वो खाली हो जाता है। और यार इस बार तो मेरे को भी नहीं लगता कोई कैंपर बाकी होगा। चप्पा चप्पा छान मारा था और ये लोग भी भग के आए थे यार, खाली होगी जगह। तो वहाँ से मैं निकल जाता हूँ। अब जाना पड़ता है सीधा पोचंकी पे, क्योंकि यार मजबूरी होती है। और मजबूरी सिर्फ और सिर्फ एक वजह से होती है, वो है किल की लालच। नहीं तो यार कहीं पे आराम से साइड में मस्त बैठ सकता हूँ, लेकिन अगर मस्त बैठ गया तो ये आपस में ठिल जाएँगे और फिर कद्दू भी नहीं होता थी स्किल। और करते ही करते मैं पोचंकी पहुँचता हूँ और आगे गाड़ी खड़ी होती है। अब यहाँ पे मैं आता हूँ, स्कोप खोलता हूँ, मैं देखता हूँ यार गाड़ी बड़ी क्यों हो रही है। मेरे को सही में लगा था गाड़ी दूर की तरफ जा रही होगी, लेकिन ये लोग पूरी रफ्तार से मेरे को चढ़ाने को लाते हैं गाड़ी। मैं देखता हूँ यार यहाँ तो गलत सीन हो जाएँगे। एक बंदा पकड़ता हूँ और दे साइड पे, फिर दूसरा भी पकड़ में आता है। खैर यहाँ पे पोचंकी खाली हो जाता है, लेकिन अब जहाँ पे जा रहे हैं ना, दबा के बिल्कुल दबा दबा के एक्शन होगा। सही समझे आप, रोजोक की पहाड़ी। लेकिन उससे पहले हम धड़पड़ बात कर लेते हैं हमारे स्पॉन्सर की। तो यार इस ऐप या फिर वेबसाइट का नाम है वन एक्सबेट, जिसकी मदद से आप कई सारे games, cricket, football, volleyball, basketball और ई स्पोर्ट्स वगैरह पे बैट बूट लगा सकते हो। और अब तो फुटबॉल भी दोबारा चालू होने वाला है। साथ ही साथ इसमें आपको आपके पहले डिपॉजिट में सात हजार रुपए तक का बोनस मिलेगा अगर आप मेरा प्रोमो कोड यूज करते हो, जो कि कमेंट सेक्शन में दिया गया होगा। और इसमें कई सारे मिनी गेम्स भी हैं, तो आप वो खेल के भी पैसे कमा सकते हो। और इसमें जीते हुए पैसे विड्रॉ करना बिल्कुल हलवा है, क्योंकि इसमें पेटीएम, पेपाल, गूगल पे, कद्दू पे सब कुछ है, बैंक ट्रांसफर सब कुछ है इसमें। तो हाँ यार, अगर आपको इस सब चीज का शौक है, आप इस ऐप को ट्राई कर सकते हो। और ट्राई करते हो तो ऐसी टीम पे लगाना जो पक्का पक्का जीते। दिक्कत किधर आ रही है? इस ऐप की लिंक कमेंट सेक्शन में होगी, बिल्कुल टॉप में।
हाँ हाँ भाई सुनाई दे रहा है मुझे। चलना फिर। अरे घंटा दिया मारने। भाई गेम भी खेल रहे
<laughs>
हाँ नॉक एक उसके पीछे। हाँ तीन ही किल उठाए हुए
अब देखो ये तीन ही किल उठाने का ना दर्द बहुत ज्यादा होता है। दो स्क्वाड आपस में लड़ गई, आपस में ठिल गए ये लोग, और मैं थोड़ा सा, मैं यहाँ पे लगभग लगभग पांच सेकंड लेट हुआ हूँगा। अब वहां पे मैंने लूटबाजी नहीं करी होती दबा दबा के, अगर मैंने लूटा नहीं होता ना पोचंकी में तो मेरे को थोड़े से किल और मिल जाते, या फिर मैं ठिल भी सकता था। खैर इसके बाद मैं इधर उधर गाड़ी घुमाता हूं और दोबारा से रोजोक की पहाड़ी आ पहुंचता हूं। गाड़ी मैंने काफी जगह घुमाई, कोई नहीं मिला, लेकिन दोबारा यहां पहुंचा और यहां पे दोबारा से बंदे मिल जाते हैं। बस इस बार सामने घर पे बैठे हैं।
एक नॉक है। चल। ऊपर भी बंदा है।
और यहाँ पे अगर मैं एक सेकंड ज्यादा लेट हो जाता ना उस बंदे को नॉक करने में, मेरे ख्याल से मैं नेट की चपेट में आ जाता। अपने ही ऊपर पहाड़ी पे बंदा बैठा पड़ा है, हमको पता ही नहीं भाई, वो कहीं लेट लूट के नेट लूट कर रहा है और अभी आगे जाके और भी हरकत करेगा, देखना आप। और मेरे हिसाब से इन दो गन को मिला के जो खतरनाक चीज होती है ना, वो खतरनाक चीजें कोई भी और कॉम्बो कर ही नहीं सकता, मेरे को ऐसा लगता है। AWM plus Groza, मजा ही आ जाता है।
रेड I Q
और जो भाई हमारे पहाड़ के ऊपर बैठे थे वो तो हद से ज्यादा, हद से ज्यादा खतरनाक है। भाई ने नेट किया, भाई ने फ्लेयर चला रखी है, दिन दुनिया को खबर नहीं है कि चल क्या रहा है। अब बंदे पे मस्त गने होंगी, मस्त सब कुछ होगा और बंदा जिंदा भी है। खैर यहां से मैं निकल लेता हूं जून की तरफ। अब मेरे को लगता नहीं यार वो बंदा पहाड़ पे बैठा होगा, लेकिन निकलते निकलते कोई आता है पीछे से।
पीछे से आ रही है। उन्हीं घरों पे जा रही है जहाँ पर हम गए थे अभी।
अब एक स्क्वाड के बंदे गाड़ी लेके वहां ठोकते गाड़ी जहां पे मैं पेल चुका हूं सबको। मेरे ख्याल से ये लोग थर्ड पार्टी करना चाहते थे, लेकिन यार ये तो बहुत ही ज्यादा, बहुत ही ज्यादा लेट हो गया। मैं बंदे पेल के, लूट के, इधर उधर मस्ती करके, स्कोप खोल के निकल जाता हूं गाड़ी लेके। उसके बाद ये लोग आ रहे हैं। अब देखो मेरे को लगता है ठीक है यार हम करेंगे ब्रिज ब्लॉक। अब यार ब्रिज कैंप बाकी ब्रिज का तो करते नहीं, लेकिन इस सस्ते ब्रिज का पक्का पक्का करेंगे, क्योंकि यार छोटा सा है, जो भी होगा जल्दी से निपट जाएगा।
और यहाँ पे चल क्या रहा है? मेरे को जहाँ तक पता है ये गाड़ी वाले बंदे हैं, ये बग्गी लेके क्यों आ रहे हैं? और यहाँ मेरी आँखों के सामने से तीन तीन बग्गी जाती है। पहली बग्गी गई, मेरे को लगा ठीक है यार एक ही बंदा हो गया, भग गया, अब क्या ही कर सकते हैं। फिर दूसरी बग्गी आती है, उसको पकड़ता हूँ और उतने में ही तीसरी बग्गी आ जाती है। अब ये गाड़ी वाले बंदे यार अपनी महँगी गाड़ी को छोड़ के बग्गियाँ भर के आते हैं, शायद पेट्रोल नहीं होगा।
कहाँ पर है?
और अभी तक मैं दो बग्गी वाले पकड़ चुका हूँ, लेकिन सबसे पहला बंदा, सबसे पहला बग्गी वाला बंदा यहाँ से बच के भग चुका था। अब देखो बच के भाई आगे भग जाते हैं, लेकिन आगे और पंगे होंगे। तो मैं भी गाड़ी लेके जाता हूँ। अभी मेरे को लग रहा है कि बस एक ही बंदा है जो सांप बना बैठा था, सांप बना लेटा था, वो भी बिल्कुल नंगा होके। तो उसे पकड़ने मैं आगे जाता हूँ, पर कुछ और ही सीन होते हैं यहाँ। और ठीक इस जगह पे मेरे को लगता है यार अब तीस किल नहीं हो पाएँगे, क्योंकि आखिर में ऐसा बहुत ही कम देखने को मिलता है कि चारों के चारों बंदे जिंदा हैं। या तो चारों के चार अलग टीम के होंगे या तो यार दो दो में बटे होंगे, और वो लोग ज्यादातर आपस में ठिल जाते हैं। लेकिन यहाँ पे मेरे लिए सीन सही हो जाते हैं, चारों के चारों बंदे एक ही टीम के हैं और मेरे सामने खड़े हैं।
गाड़ी? भर रहा हूँ। अच्छा भर सॉरी। पड़ी है एक दो हिट उन्हें। पड़ी है उन्हें एक दो हिट।
अब वहाँ से मैं जान बचा के भगता हूँ और भगते भगते मेरे को लगभग तीन बंदे दिखाई दिए, यानी कि यार तीन बंदे ये हैं, इनको पकड़ लो, जल्दी से पकड़ लो, फिर आखिरी बंदा उसको हलवे की तरह पेलेंगे।
पता नहीं। पेड़ के पीछे चला गया वो तो।
और जहाँ तक मेरे को याद है यार, इन लोगों पे गाड़ियाँ पड़ी थी, लेकिन ये गाड़ी लेके हमारा पीछा बिल्कुल नहीं करते। वहीं पे बैठे रहेंगे, लेटे रहेंगे, लेकिन वहाँ से हिलेंगे नहीं। अब देखो, मेरे को अभी भी यही लग रहा है कि यार ये तीन ही बंदे हैं, तो मैं आगे रस करने की पूरी खुजली में होता हूँ, फिर नेट करता हूँ यहाँ बैठ के।
तो घूम घाम के भी हम पेल सकते हैं तुझे। फक मत करियो उसको।
और जैसे ये नेट फटाना यार, खुशी अलग लेवल की थी। अब बेइज्जती मेरे टीममेट ने पक्का मारी थी, लेकिन यार देखो आजकल मैं देख रहा हूँ बहुत बेइज्जती हो रही है, तो ये वाली, इस वाली बेइज्जती में मैं अपनी बकवास डालने वाला हूँ। खैर यहाँ पे मेरा जीना इस मैच के लिए सफल हो चुका था। अब यहाँ पे मैं ठिल भी जाऊँ ना, भले ही तीस किल ना हो, मैं खुश था, लेकिन अभी के लिए जिंदा हूं तो मैंने सोचा यार कुछ जुगाड़ करके देख लेते हैं। खैर इधर उधर भगी रहा हूं और देख ही रहा हूं कि सीन क्या चल रहे हैं। अब नेट डाल के मैं खुश तो था, लेकिन लालच फिर जाग जाती है यार, बगैर तीस किल करे रहा ना गया, कद्दू लेने गया नेट। तो यहाँ पे मैं बिल्कुल तैयार हूँ बंदों की पेटी बनाने के लिए, और मैं यहाँ सांप बनता हूँ और बाहर लेटा हुआ मेरे को एक सांप दिखाई देता है, तो मैं चलाता हूँ AWM।
आप आप भाई मैंने हिट मैंने भी दे, मर गया वो तो।
और उस सांप की तो सीधा पकड़ के दोनों ने मिलके पेटी बनाई। मैंने AWM चटकाई, भाई ने कार 98, बचने का कोई मौका नहीं। अब देखो दूसरा बंदा भी नॉक होता है, तो मैं बोलता हूँ यार रस कर दिया जाए आगे।
जा। इजी ओपन है बे तू। मैं आ रहा हूँ रुक जा। मुझे आगे रहने दे। ओपे ओपे।
अब भाई ये क्या आवाज है यार, ये लोग चाहते ही नहीं कि मैं सो जाऊं रात को। एक भाई अपनी बेसुरी आवाज में एक बेसुरा सा गाना गाता है और हमारे ये भाई अजीब सी आवाजें निकाल ले। अरे भाई कहां से आए हो?
खैर इसी के साथ चिकन चुकन हो जाता है। अब नींद गई कद्दू लेने यार, तीस किल हो गया, तीस किल के लिए ना मैं ये आवाजें क्या मैं बेसुरे गाने रिपीट में सुनने के लिए तैयार हूँ, बस तीस किल हो जानी चाहिए। खैर आज के वीडियो में इतना ही भाई लोग यार, बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। जाते जाते ये कॉम्बो के लिए, ये Groza प्लस AWM के लिए यार लाइक ठोकना मत भूलना। देखो ये दो गन्ना हलवा नहीं है, एम के भी बढ़िया है, लेकिन यार चालीस गोली चालीस गोली होती है, Groza अलग लेवल पे है। और यार जाते जाते एक एक्स बैट चेकआउट करना मत भूलना, उस ऐप की लिंक कमेंट सेक्शन में होगी, बिल्कुल टॉप में। ट्राई करके देखो यार, बिल्कुल तगड़ी टीम पे लगाना। और यार मिनी गेम्स खेलते हो तो आप वो भी ट्राई कर सकते हो, प्रोमो कोड यूज करना मत भूलना। और हाँ भाई लोग, तुम्हारा भाई डेली नोनो लाइफ पे रात को नौ बजे लाइव स्ट्रीम वगैरह करता है, दबा के गलत सीन होते हैं वहां पे भी। और बहुत ही जल्द बड़े गिव अवे होने वाले हैं phone वगैरह के, जैसे पिछली बार किए थे। तो यार वहां पे फॉलो करना मत भूलना। नोनो लाइफ की भी ऐप की लिंक कमेंट सेक्शन में नहीं होगी, डिस्क्रिप्शन में होगी, बिल्कुल टॉप में। वहां पे उसको डाउनलोड करके बस नाम सर्च करना और फॉलो पेल देना। तो आज के वीडियो में इतना भाई लोग यार, कल मिलते हैं, बाय बाय।